Movie start होती है शंघाई की एक बहुत बड़ी कंपनी से, जहाँ पे रात के अंधेरे में लैब में हमें एक बहुत ही बड़ा सा खौफनाक शैडो दिखाई देता है। पता चलता है कि मिस्टर बर्निश नाम के एक अमीर और बहुत ही सक्सेसफुल businessman की ये कंपनी है। मिस्टर बर्निश पूरी दुनिया को बताना चाहते थे येटीज की प्रेजेंस के बारे में और ये कि वो कितने पावरफुल और मैजिकल हैं, इसीलिए उन्होंने येटीज को यहाँ कैद किया हुआ था और उन पे डिफरेंट किस्म के एक्सपेरिमेंट्स करते थे। ये शैडो जो हमने देखा था वो एक Yeti का था जो अब यहाँ से आजाद हो गया था। वो सिक्योरिटी गार्ड से बचते बचाते यहाँ से किसी तरीके से निकल जाता है। कंपनी से निकलने के बाद वो कुछ स्टेयर्स यूज करता है, जिसके बाद वो बहुत सारी बिल्डिंग्स के ऊपर से गुजर कर एक रूफ टॉप पर एक छोटे से कैबिन में जाकर छुप जाता है। ये बहुत ज्यादा जख्मी हो चुका था, स्पेशली इसका हाथ बहुत बुरे तरीके से जख्मी हो चुका था। दूसरी तरफ हम देखते हैं मूवी की क्यूट सी हीरोइन को, जिसका नाम है Yi. वो एक अपार्टमेंट में अपनी नानू और मॉम के साथ रहती थी। पढ़ाई के अलावा उसके पास बहुत सारे काम थे। जब वो स्कूल से वापस आती थी तो पार्ट टाइम जॉब्स करती थी, जैसे कि लोगों के पपीज़ का ख्याल रखना, उनको वॉक के लिए लेके जाना, एक जगह के गार्बेज डिस्पोजल का काम करना। इस सब में वो इतनी मसरूफ़ थी कि उसे अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए बिल्कुल भी मौका नहीं मिलता था और वो इन सब से बोर भी होती थी। ये अपनी लाइफ बिल्कुल एडल्ट की तरह गुजार रही थी और ऐसी रूटीन के साथ उसके पास फ्रेंड्स से मिलने का टाइम बिल्कुल भी नहीं था। उसका सोशल सर्कल बिल्कुल नील था। उसके सिर्फ दो दोस्त थे, एक था पिंग जो कि बहुत ही बड़ा बास्केटबॉल फैन था और दूसरा उसका कज़न जिन जो कि सोशल नेटवर्क पर बहुत ही ज़्यादा फेमस था। ये तो इन दोनों से भी नहीं मिल पाती थी क्योंकि रूटीन इतनी जो टफ थी। वो घर जाती है और उसकी नानी उसे कहती है कि मेरी मदद करा दो, खाना खा लो, बट यहाँ पर भी ये उनको इनकार कर देती है और अपने रूम में चली जाती है। ये अपने रूम में जाती है और विंडो से निकलकर रूफ टॉप पे चली जाती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि उसने अपना एक छोटा सा टेंट बनाया हुआ है जो कि उसका अपना पर्सनल रूम था। यहाँ पे अब हम सब सोचेंगे कि उसको इतनी ज़्यादा जॉब्स करने की क्या ज़रूरत थी जबकि उसकी मॉम भी उसको सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर हैं। इसका जवाब हमें Yi के रूम से मिलेगा। Yi के रूम में एक बोर्ड लगा था जिसके ऊपर बहुत ही डिफरेंट जगहों की पिक्चर्स भी पेस्टेड थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि Yi के फादर की डेथ उसके बचपन में हो गई थी। Yi के फादर और उसका प्लान था कि वो जब बड़ी होगी तो अपने फादर के साथ इन सब जगहों को एक्सप्लोर करेगी और फादर की डेथ के बाद से Yi ने प्रॉमिस किया था कि वो इन सब जगहों को जाकर एक्सप्लोर ज़रूर करेगी और इसी वजह से वो ये सारी जॉब्स करके पैसे जमा करना चाहती थी। अपनी रूटीन से तंग आकर ये एक वायलिन उठाती है और रूफ टॉप पर प्ले करने लगती है एक बहुत ही खूबसूरत सी मेलोडी। रात के इस टाइम पर जब सिटी लाइट सिर्फ ऑन थी, ये नज़ारा बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। अब इस नज़ारे को ख़राब करने के लिए हम एक हेलीकॉप्टर चॉपर को देखते हैं और ये चॉपर मिस्टर बर्निश का था। Yeti के जाने के बाद से उन्होंने पूरे सिटी में डिफरेंट चॉपर्स भेज दिए थे ताकि Yeti को ढूंढकर वापस लाया जा सके।
अब जैसे ही ये हेलीकॉप्टर Yi के करीब आता है, इसके प्रेशर से ये गिर जाती है और उसके हाथ से वायलिन नीचे स्लिप होकर गिर जाता है और टूट जाता है। ये जब अपना वायलिन उठाने के लिए पास जाती है तो उसे शेड के पीछे से एक बहुत ही बड़ा सा हाथ नजर आता है, एक वाइट कलर का फरी सा हाथ, और ये शायद Yeti का ही था। यहाँ पर जब वो स्टिक से अपना वायलिन उठाती है तो यहाँ पर उसका वायलिन बज जाता है। आवाज सुनते साथ ही Yeti भी उठ जाता है। वो जब अपने कवर से बाहर निकलता है तो ये उसे देखकर बहुत ज्यादा डर जाती है। पर आसमान में चॉपर भी था। Yeti उस चॉपर को देखकर बहुत डर जाता है और ये समझ आती है कि मुझे इसकी मदद करनी होगी। वो कुछ शीट्स में Yeti को छुपा देती है और चॉपर वापस चला जाता है। अब यहाँ पर ये घबरा तो रही थी और वो बाहर शेड में ही बैठी रहती है पूरी रात। अब जब सुबह होती है तो वो देखती है कि Yeti के हाथ पे चोट लगी है और वो फौरन फार्मेसी जाती है कुछ मेडिसिन लेने के लिए। जब वो वापस आती है तो अपनी नानी के बनाए हुए बाउजी भी लेकर जाती है Yeti के पास। वो उसकी बैंडेज करती है और बाउजी उसे खिलाती है। इसके बाद तो वो Yeti का ट्रस्ट जीत ही लेती है। Yeti और Yi का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग हो गया था। Yi उसे अपना वायलिन प्ले करके भी सुनाती है, जिसके बाद मैजिकली Yeti अचानक से ग्लो करने लग जाता है। इसके साथ ही साथ पास पड़ा एक पॉट जिसमें फ्लावर डेड हो चुका था वो दोबारा से ग्रो कर जाता है। यहाँ पर Yi उसे इशारों में पूछती है कि तुम्हारा घर किधर है, तुम्हारी फैमिली किधर है। पास ही एक बिल्डिंग के ऊपर माउंट एवरेस्ट का बोर्ड लगा था। Yeti उसकी तरफ पॉइंट करता है और उसे इशारों में बताता है कि माउंट एवरेस्ट ही उसका घर है, वहाँ पर उसकी फैमिली है। अब ये दोनों खेल ही रहे थे कि Yi के दोनों फ्रेंड्स पेंग और जिन वहाँ टॉप पर आ जाते हैं। जिन जब जैसे ही देखता है कि वहाँ पर एक वाइल्ड एनिमल है, वो फौरन पुलिस को कॉल कर देता है। ये बहुत मुश्किलों से उसकी कॉल तो एंड करती है, बट कॉल पे वो लोग Yeti की आवाज़ सुन लेते हैं। मिस्टर Burnish के लोग तो पहले ही Yeti को ढूंढ रहे थे। अब इस क्लू के मिलने के बाद वो अपने चॉपर को उस तरफ भेजते हैं। वहाँ पर जैसे ही चॉपर पहुँचता है तो ये यहाँ से Yeti को लेकर भाग जाती है। वो एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग के ऊपर जंप करते हैं। दूसरी तरफ पिंग और जिन को लगता है कि शायद Yeti ही Yi को लेकर भाग गया है और वो दोनों उसका पीछा करने लगते हैं कि ताकि जाकर Yi को बचा सकें। Yi अब Yeti को लेकर एक बोट तक पहुँचती है, जिसके बाद वो उसको कहती है कि बोट पर चले जाओ और तुम हिमालयाज तक पहुंच जाओ। बट यहाँ पर हमारा छोटा सा क्यूट सा Yeti छुपना भी नहीं जानता था। वो एक छोटे से कैन के पीछे जाकर छुपने की एक्टिंग करता है। ये सब देखने के बाद Yi को पता चल जाता है कि Yeti अपने घर तक नहीं पहुंच सकेगा अगर उसने उसकी हेल्प ना की, और इसके साथ ही Yi भी बोट पे जंप कर देती है। पीछे पेंग और जिन भी आ जाते हैं और Yi की मदद करने के लिए वो दोनों भी बोट पे जंप कर देते हैं। इसके बाद जिन अपनी मॉम को कॉल करके बताता है कि ये सब लोग एक कॉलेज ट्रिप पर जा रहे हैं ताकि कोई भी परेशान ना हो। इसके बाद वो Yi से कहता है कि हमें घर वापस चलना चाहिए क्योंकि हमने इसे चॉपर से तो बचा लिया है, अब बाकी इसका काम है, इसको किसी सेफ जगह पे उतार के हम वापस चलते हैं। ये उसे बताती है कि माउंट एवरेस्ट में इसका घर है और हमें इसे वहां तक छोड़ना ही होगा। यहाँ पर जिन उससे आर्ग्यू करता है कि वहां तक हम किसी भी तरीके से अकेले नहीं जा सकेंगे।
बोट जैसे ही हार्बर पहुंचती है, ये तीनों Yeti के साथ खुद को एक बॉक्स में बंद कर लेते हैं। वो बॉक्स सोडा कैन से भरा हुआ था। अब ये लोग वेट करते हैं कि शायद इनको किसी डेस्टिनेशन तक पहुंचाया जा सके। यहाँ पर बॉक्स में Yeti और पिंक वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक्स पी लेते हैं, जिसके बाद इन दोनों को वॉशरूम जाना पड़ता है। यहाँ पर बॉक्स में हलचल होने लगती है और जिस ट्रक में ये बॉक्स कैरी हो रहा था वहाँ से बॉक्स गिरकर एक फॉरेस्ट में खुल जाता है। यहाँ पर फॉरेस्ट में घर से निकले हुए इनको एक दिन से ज्यादा हो गया था और यहाँ पर ग्रीनरी से सराउंड होकर ये लोग खुश तो थे, बट इनको भूख लग गई थी। इसके बाद Yeti अपनी पावर्स यूज करता है, वो बहुत ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करता है, जिसके बाद अचानक से वहाँ की फॉरेस्ट में ब्लूबेरीज बड़ी होने लगती हैं। पर यहाँ पर Yeti हमारा छोटा सा है, उससे अपनी पावर्स कंट्रोल नहीं होती और देखते ही देखते ब्लूबेरीज बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा पल्पी होने की वजह से वो सारी फटने लग जाती हैं। यहाँ पर सारे के सारे लोग पर्पल और ब्लू होने लगते हैं और यहाँ पर ऐसे लगता है जैसे बलून वाटर फाइट हो रही हो। अब देखते ही देखते रात हो जाती है और इनको यहीं जंगल में रात गुजारनी पड़ती है। Yeti यहाँ पर फिर से Yi के पास जाता है ताकि उसका वायलिन सुन सके। Yi अपना वायलिन प्ले करती है और पेंग और जिन ये देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं कि ये कितना प्यारा वायलिन बजाती है। इसके बाद जिन उसे कहता है कि हमें पास ही के जंगल में इसको छोड़कर घर वापस चले जाना चाहिए क्योंकि हमारे पास अब भी टाइम है। दूसरी तरफ हम देखते हैं मिस्टर बर्निश को और उसकी साइंटिस्ट डॉक्टर ज़ारा को भी, जो कि अभी तक Yeti को ढूंढ रहे हैं और ट्रेस करते करते हार्बर तक पहुंच चुके हैं। पहले उनको कुछ गिरे हुए सोडा कैंस नजर आते हैं, जिससे उनको अंदाजा लग जाता है कि वो Yeti के कहीं आसपास ही होंगे। Yeti के साथ साथ Yi पेंग जिन माउंटेन्स तक पहुंच चुके थे, जहां पर वो लोग अपनी मस्तियां कर रहे हैं और वहां पर अचानक से कुछ ड्रोन्स आ जाते हैं जो कि मिस्टर बर्निश के थे। इसके बाद Yeti यहाँ पर अपनी पावर्स यूज करके एक प्लांट को बहुत बड़ा कर देता है, जिसके बाद हवा के प्रेशर से ये लोग वहां से उड़ जाते हैं, बट इस सब में जिन पीछे रह जाता है। इसके बाद ये लोग उड़ते उड़ते एक डेजर्ट तक पहुंच जाते हैं और पिंग बहुत उदास होता है कि जिन पीछे रह गया। पिंग को उदास देखकर Yeti उसके साथ खेलने लगता है। वहां पर कुछ छोटे छोटे टर्टल्स थे जिनके साथ वो खेल कर पेंग को हैप्पी करता है। दूसरी तरफ डॉक्टर ज़ारा जिन को बताती है कि Yeti बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है और इसी तरह से बातों बातों में वो उनसे प्लान उगलवा लेता है। अब रात हो जाती है और यहाँ पे मिस्टर बर्निश जिनको अपने बचपन के बारे में बताता है कि कैसे वो जब छोटा था और माउंट एवरेस्ट गया था तो पहली दफ़ा उसने यहाँ पर येटीज़ को देखा था। जब वो माउंट एवरेस्ट से वापस आया था तो उसने पूरी दुनिया में बताने की कोशिश की थी कि Yeti एग्जिस्ट करते हैं, बट हर एक ने उसका मजाक उड़ाया था और किसी ने भी उसकी बात को सीरियस नहीं लिया। जिसके बाद से उसने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी बस येटीज़ को ढूंढने में और ये कि दुनिया को बता सके कि ये क्रीचर्स कैसे हैं और कितने मैजिकल हैं। अब रात को जिन जब अपने रूम में सोने के लिए जाता है तो उसको नींद नहीं आती। ये सारी बातें उसको थोड़ा तंग भी कर रही थी। वहां पर अचानक से एक स्नेक आता है और जिन डर कर अपने रूम से बाहर चला जाता है। अब रात को जब वो यहाँ वहाँ वॉक कर रहा था तो उसको डॉक्टर ज़ारा की बातें सुनाई देती हैं, जो कि एक एजेंट से बातें कर रही थी। अब उसको यहाँ पता चलता है कि डॉक्टर ज़ारा तो मिस्टर बर्निश को डबल क्रॉस कर रही है। उसको एनिमल से कोई प्यार नहीं था, बल्कि वो Yeti को पकड़ के किसी और को सेल आउट करना चाहती थी। उसको सिर्फ पैसे से मतलब था। डॉक्टर ज़ारा के शोल्डर पर एक छोटा सा माउस था जो कि बाइक की की ले लेता है, जिसके बाद डॉक्टर ज़ारा उसको उठाकर फेंकती हैं। अब यहाँ पर जिन उस माउस को पकड़ता है और वो की ले लेता है, जिसके बाद वो माउस मिस्टर बर्निश के पास छोड़ देता है। उसे यकीन था कि मिस्टर बर्निश के दिल में अब भी कुछ अच्छाई बाकी है। जिन अब वो कीस लेकर बाइक स्टार्ट करने लगता है, बट उससे बाइक स्टार्ट नहीं होती, शायद वो कुछ ज्यादा ही एडवांस थी। जिसके बाद वो पैदल ही उन लोगों को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है, क्योंकि उसे हर हाल में Yeti और Yi की मदद करनी थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं पेंग, Yi और Yeti को, जो कि एक क्लिफ पर पहुंच चुके थे और उन्हें दूर से एक आती हुई ट्रेन नजर आती है। यहाँ पर उनको समझ नहीं आता कि वो इतनी दूर ट्रेन तक कैसे पहुंचेंगे और एक बार फिर से Yeti अपना मैजिक दिखाता है और इन दोनों को पकड़ के मैजिकली एक ट्रेन कैबिन में पहुंच जाता है। अब ये लोग ट्रेन से येलो रिवर के पास एक टाउन में पहुंचते हैं, जहां पर Yeti को छुपाने के लिए उस पर कुछ रोप्स डाल देते हैं ताकि आसपास के जानवरों में वो थोड़ा गुम सा हो जाए। इसके बाद Yi पेंग से कहती है कि तुम Yeti के पास रुको, मैं जाकर जिन को ढूंढती हूँ। अब यहाँ पर आसपास के याक्स जब थोड़ा मूव करते हैं तो Yeti के ऊपर से सारी रोप्स गिर जाती हैं और यहाँ पर मिस्टर बर्निश की वही साइंटिस्ट कुछ लोगों के साथ एक गाड़ी में पहुँच जाती है। वहाँ पर जब Yi ढूंढ रही थी जिन को तो वो एक बोट में आ जाता है। यहाँ पर वो सबको बोट में बिठाता है और ये खटारा सी बोट चलाने लग जाता है। हम देखते हैं कि मिस्टर बर्निश की कार अब एक बोट में चेंज हो गई है और इसी तरह पानी में उनको फॉलो करने लगी है। यहाँ पर इनकी छोटी सी खटारा बोट में कुछ खास पावर नहीं थी और यहाँ पर Yeti फिर से अपनी पावर चलाता है और इस खटारा बोट की स्पीड को भी बहुत तेज कर देता है। पानी से निकलकर इनकी बोट एक फील्ड में जाती है, जहाँ पर मिस्टर बर्निश की बोट तो नहीं चल पाती, बट Yeti की पावर से उनकी बोट चलती रहती है और ऐसे लगता है कि फील्ड भी बिल्कुल पानी जैसी है और यहाँ की फील्ड बिल्कुल लहरों की तरह इनकी बोट को आगे लेकर जाती है। ये लोग मिस्टर बर्निश के लोगों से तो बहुत दूर पहुंच जाते हैं और जब फील्ड से बाहर निकलते हैं तो यहाँ पर Yi का वायलिन टूट जाता है। टूटे हुए वायलिन को देखकर Yi बहुत उदास हो जाती है क्योंकि ये गिफ्ट उसके फादर ने उसको दिया था। यहाँ पर वो बहुत ही अपसेट होती है तो जिन आकर उसे थोड़ी तसल्ली देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Yeti अपने बालों से उस वायलिन को जोड़ने की कोशिश करता है और Yi को उदास नहीं देख पाता और उसे वो वायलिन गिफ्ट करता है। यहाँ पर Yi बहुत खुश होती है और अचानक से वो रियलाइज़ करती है कि जिस जिस जगह से वो लोग गुजरे हैं इस पूरे सफ़र में, वो सब वही जगह थी जहाँ पे वो अपने फादर के साथ जाना चाहती थी।
इस तरह से Yeti की मदद करते हुए ये अपना ड्रीम भी पूरा कर रही थी। अब रास्ते में ये लोग एक गौतम बुद्ध के स्टैचू पे रुकते हैं थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए। ये अपना वायलिन निकालती है और यहाँ पर Yeti के बालों से जुड़ा हुआ वायलिन भी थोड़ा पावरफुल सा हो जाता है। ये वायलिन बजाती है और यहाँ पर आसपास बहुत ही ज्यादा प्यारे फ्लावर्स निकलने लगते हैं। ये एक बहुत ही मैजिकल सीन था और बहुत ही ज्यादा प्यारा भी। ऐसे ट्रेवल करते करते ये लोग माउंट एवरेस्ट तक पहुंच ही जाते हैं। बीच में बस एक ब्रिज था जिसको क्रॉस करने के बाद Yeti को अपनी फैमिली मिल जाती है। ये लोग ब्रिज क्रॉस ही करने लगते हैं कि दो बहुत बड़े चॉपर्स आते हैं जो कि मिस्टर बर्निश के थे। अब ये लोग ब्रिज को ब्लॉक कर देते हैं। यहाँ पर Yeti को फील होता है कि उसके ह्यूमन फ्रेंड्स ट्रबल में हैं। ऐसे में वो ब्रिज के टॉप पर पहुंचकर थंडर स्टॉर्म्स करने लगता है और मिस्टर बर्निश ये देखकर बहुत ही ज्यादा इंस्पायर होते हैं। यहाँ पर डॉक्टर ज़ारा Yeti पर अटैक कर रही थी और Yeti उन पर थंडर स्टॉर्म्स। यहाँ पर मिस्टर बर्निश को याद आता है कि जब वो छोटा था और एक छोटा सा Yeti उसके पास आया था तो कैसे उसके पेरेंट्स उसको लेकर गायब हो गए थे और यहाँ पर वो रियलाइज करता है कि Yeti तो अच्छा है, वो इन छोटे बच्चों की मदद कर रहा है और वो नहीं चाहता कि इनको कुछ भी हो। इस सब के बाद मिस्टर बर्निश डॉक्टर ज़ारा से कहता है कि Yeti को छोड़ दो, हमें इसे कुछ भी नहीं करना चाहिए। डॉक्टर ज़ारा यहाँ पे कहाँ रुकने वाली थी, वो मिस्टर बर्निश को बेहोश कर देती है और बाकी सारी आर्मी को ऑर्डर देती है कि Yeti को पकड़ लो। यहाँ पर Yeti को बाकी सारे लोग कुछ डार्ट्स मारते हैं जिससे वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। यहाँ पर Yi उसको बचाने के लिए आती है तो डॉक्टर ज़ारा उसे ब्रिज से नीचे धक्का दे देती है। ये लोग पेंग और जिन को भी अपने साथ ले जाते हैं। पर जैसे कि मूवी के स्टार्ट में मैंने बताया था कि ये इस मूवी की हीरोइन है और हीरोइन ऐसे तो मर नहीं सकती। हम देखते हैं कि Yi ने खुद को गिरने से बचा लिया था। वो एक रोप को पकड़कर फिर से ब्रिज को क्लाइंब करती है और ऊपर आके अपना मैजिकल वायलिन प्ले करती है। वायलिन की आवाज सुनते साथ ही Yeti जाग जाता है और वो खुद को इतना पावरफुल फील करता है कि खुद को फ्री कर देता है। इसके बाद वो पूरे रास्ते में आइस क्रिस्टल्स बनाता है ताकि उनको किसी भी तरीके से रोक सके। डॉक्टर ज़ारा अपनी गाड़ी को वापस मोड़ कर इन पे फिर से अटैक करने वाली थी, बट यहाँ पर Yeti अपनी पावर यूज करता है और एक ग्लेशियर को इन पे गिरा देता है, जिसके बाद इसकी कार नीचे खाई में गिर जाती है। इस सब के बाद मिस्टर बर्निश को रियलाइज हो जाता है कि ये बच्चे भी बहुत अच्छे हैं और वो उनको ऑफर करता है कि आओ मैं तुम लोगों को घर छोड़ दूं। यहाँ पर ये उन्हें कहती है कि नहीं, अभी भी हमारा रास्ता बाकी है, हमने Yeti को उसकी फैमिली तक छोड़ना है। यहाँ पर फिर Yeti कुछ क्लाउड से फिश बनाता है जिसके ऊपर बैठ के ये लोग Yeti की फैमिली तक पहुँचते हैं। हम जब उसकी फैमिली को देखते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा बड़े जायंट से येटीज थे जो कि Yeti को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। और इसके बाद बाकी सब लोग मिस्टर बर्निश के साथ घर वापस आ जाते हैं। घर जाने के बाद ई बाकी सारी जॉब्स छोड़कर एक नॉर्मल लाइफ गुजारने लगती है। वो अपनी फैमिली के साथ बहुत ज़्यादा टाइम भी स्पेंड करती है और अपने फ्रेंड्स के साथ भी। और ऐसे ही मूवी एंड हो जाती है।